दोस्तो बॉलिवूट के गलियारों में इन दिनों ड्रग और गांजे की काफी ज़्यादा चर्चा चल रही है और कई बड़े एक्टर्स का नाम ड्रग वाले केस में भी आ चुका है अब दोस्तो दीपी का पादुकॉन को ही ले लीजिए हाली में दोस्तो दीपी का पादुकॉन के तरब से एक बड़ी ख़बर निकल के सामने आ रही है जाहती है कि वो ड्रग एडिक थी और उसने ड्रग लिया था ये बात खुद DP का ने मेनेजर करिस्मा परकास से भी कई है और कैसे भी करके अपने बारे में वो सारी सचाई NCB को बताना चाहती है हालांकि दोस्तो कौान टैलेंट एजनसी के कुछ सदर्शेद DP का पर दबाव बनाने एक लिए गोवा तक पहुंच चुके हैं और वो कैसी ना किसी तरह DP का पर ये दबाव डाल कर उनका मूब बन करवाना चाहते हैं यानि कि दोस्तो कौान एजनसी के लोग ये बिल्कुल भी नहीं चाहते कि DP का NCB के सामने पूरी हकिकत सामने लाए क्योंकि दोस्तो लगबख 50 से भी ज़्यादा एक्टर्स का नाम कौन एजनसी के साथ जुड़ा हुआ है और वो सभी NCB के गेरे में आ जाएंगे खेर दोस्तो अब ये देखना वाकई दिल्चस्क होगा कि DP का अगर ये केस कबूल करती है और ये कबूल कर लेती है कि वो ड्रग लेती है तो ये केस कौन सा नया मोर लेता है फिलाल दोस्तो इस केस से जोड़ी हर अपडेट के लिए आप हमार साथ बने रहे है चैनल को अभी दख सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद